नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शालू और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सीबो जेल के बारे में सीबो जेल क्या है ओईली एंड एकनेपरोन इसकिन पर इसका यूज आपको किस तरह से करना चाहिए तो आईए जानते हैं आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को जरूर से प्रेस करें ताकि आपको आने वाली ऐसी ही स्किन केर वीडियो हमेशा और सबसे पहले मिल सके इस जेल में है 2% of सीबो जेल, सालिसलिक एसेड और 6% of निकोटिनामाइड जो की ओईली एंड एकने प्रॉन इसकिन पर एफेक्टिवली वर्क करते हैं और इसके अलावा फेस पर होने वाले इसकिन इंफेक्शन एकने वगेरा को ये ट्रीट करके इसकिन पर दिखने वाली ब्लेमिशेस को भी ये जल मिटाने का काम करता है सीबो जेल ओईली एंड एकने प्रॉन इसकिन पर एज़िट्रीटमेंट की तरह वर्क करता है साथ ही इसकिन के लिए भी सेफ है क्योंकि यह पूरी तरह से पैराबिन फ्री है अगर आप इसे बाई करना चाहते हैं तो इसकी बाई लिंक मैंने वीडियो के नीचे दे रखी है और साथ में कूपन कोड भी दिया हुआ है सीबो जल को आप फेस पर किस तरह से यूज़ करें जिससे कि आपको इसकी एफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिल सके क्योंकि मैं खुद इससे अपने स्किन केर रूटिन में अल्टरनेटिव शामिल करती हूँ और मुझे इसके बहुत ही अच्छे और इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिले है आप सोच रहे होंगे कि इस सीबो जल का इस्तेमाल में क्यों अपनी स्किन केर रूटिन में करती हूँ मेरे फेस पर तो एकने या पिमपस वगेरा है ही नहीं लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैं ब्लेक हेट्स और वाइट हेट्स को रिमूव करने के लिए इस जल को अपने नाइट स्किन केर रूटिन में अपलाई करती हूँ और सच में इसका रिजल्ट इतना ज़्यादा इफेक्टिव है मातर दो एप्लिकेशन में ही आपके जितने भी जिद्दी ब्लेक हेट्स हैं और वाइट हैं वो सुबह तक सारे ही रिमूव हो जाएंगे ये सिबो जेल फेस पर होने वाले ओपन एंड लार्ज पोर्स को भी क्लोस करने का काम करता है ओपन पोर्स को क्लोस करने के लिए सिबो जेल यूसफूल तो है ही लेकिन ऐसे स्किन पर अगर आप कोई साभी फेश वास या फिर क्लिंजर से अपनी स्किन को क्लीन भी करेंगे तो भी आपकी स्किन अच्छे से क्लीन नहीं हो पाएगी जोकि अगर आपके फेश पर डीप ओपन पोर्स है तो सारी इंपूरिटिस डीप पोर्स में जाकर के जमा हो जाती है जोकि फेश वास से नहीं क्लीन हो पाती है तो ऐसे में अगर आप सिबो जेल का यूस करेंगी तो ये सिबो जेल डीपली आपकी स्किन को जिससे की ओपन पोर्स में जमा होती जाती है जो आगे चल करके पिमपल्स में कनवर्ट हो जाती है तो इस तरह की इसकिन को ट्रीट करने के लिए भी आप सिबो जेल को अपने इसकिन केर रूटिन में शामिल कर सकते हैं इसकिन अगर आपके बहुत जादा ओली एंड एकने केर प्रोड़क्ट के बारे में वीडियो शेयर की है जिनकी वीडियो लिंक में ने उपर आई बटन पर दे रखी है अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं तो उपर जाकर क्लिक सरूर करें सिबो जल के बारे में अगर ये जानकार या आपको अच्छी लगी है तो इस नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद